सो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि 10 ऐसे English sentence का structure जो ज्यादा तर English बोलने पर या लिखने पर यूज़ किया जाता है अगर इस structures को अगर आप लोग अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं तो आपका English बहुत ही अचा होगा सो इस पीडियो के अंतक मेरे साथ बनी रही है मैं आप लोग को इस दस structures के बारे में हिंदी ट्रांसलेशर के साथ बताने जा रहा हूँ नमबर वन पर है साबनेट क्लॉस यह दभी बारीश हो रही थी वह सेर करने जाने का फैसला किया इसका English कैसा बनता है इसको देखते हैं इस तरीके का सेंटेंस या इसमें जो भी एक क्लॉस यूस हुआ है इसको हम साबनेट क्लॉस के देखते हैं मैं अपना काम पूरा करने के पाथ आपके साथ रात का खाना खाऊंगा तो इसका English कैसा बनता है चलिए यह दिखते हैं after I finish my work I will join you for dinner so यह भी एक subordinate क्लॉस का structure है so next example है क्योंकि उसने बस नहीं पकड़ी थी वो मीटिंग में देर से पहुंचा because he missed the bus he arrived late to the meeting so यह भी आपका एक subordinate क्लॉस का structure है so no.2 पे है और इसका structure देखते है प्यार का सहर के रूप में जाना जाने वाला प्यारीज बर्सों से लाकों परेटकों को अक्रसित करते है so यह एक अपोजिटिव फ्रेज का structure यूज हुआ है इस sentence पे चलिए इसको हम English में इसका translation कैसा बनता है देखते है the city of paris known as city of love attracts millions of tourists each year चलिए इस वाक्या में भी एक अपोजिटिव फ्रेज यूज हुआ है तो चलिए पहले इसका हिंदी देखते है और इसके इंग्लिस में क्या होता है वह देखते है उसका पीता साहिते में क्लासिक कहीं भासा में अनुबात की गई है तो चलिए देखते हैं इसका इंग्लिस में क्या होता है और ऑपोजिटिव फ्रेज कान सा है वह में इंग्लिस में यहां पर जब पाएंगे तब बताऊंगा इहां पर जो दबुक है वह एक सब्जेक्ट नाउन फ्रेज ठीक है और इसके बगल में जो कॉमाज के बीच में रहा है एक लिए से हम अपोजिटिव फ्रेज कहते हैं नेक्स एक कंडिशनल सेंटेंज जो बहुत ही जादे मात्रे में यूज किया जाता है इस कंडिशनल सेंटेंज का स्ट्रोक्चर तो चलिए देखते हैं अगर में ध्यान से पड़ता तो में परिक्षा में पास हो जाता तो यह कंडिशनल सेंटेंज का स्ट्रोक्चर है चलि सेंटेंस के स्ट्रोक्चर पर किस तरी किसे बनाएंगे इंग्लिश में चलिए देखते हैं चीव गो टो दो पार्टी इस सी फिनीशेश हर वाक औन टाइम सो यह एक आपका conditional sentence का structure है जहां पर इफ का project होता है चलिए आगे बहुते हैं अगर कल बारिस होती है तो हम बाहर का कार्यक्रम रद कर देंगे सो यह भी एक conditional sentence का structure है चलिए इसको हम English में कैसे बनाते हैं इसको देखते हैं if it rains tomorrow we will cancel the outdoor events so यह लास्ट है हमारा conditional sentence का structure हमारी नेक्स structure है participle phrase ठीक हिंदी वाले sentence को देखेंगे and then फिर हम English का sentence को देखेंगे तो पहला है दोरते हुए देर हो रही थी तो वह जल्दी से अपनी बैक ली और गार छोड़ दिया गार छोड़ दिया मेंज गार से निकला तो चलिए यह एक participle phrase का structure है को हमें English में कैसे बनाएंगे चलिए देखते हैं running late she quickly grabbed her bag and left the house so यहां पे participle running late जो है एक participle phrase है जहां पे भाब का ing वाला form as a adjective काम करते हैं तो next example है उन्हें यात्रा से उत्साहित होते हुए वह रात के पहले अपने बैक पैक कर लिए तो जल्य हम इसको English में बनाएंगे और जानेंगे कि इसमें कौन सावला participle phrase है excited about the trip they packed their bags the night before ठीके यह तो यहां पे बाब का thought form be as a participle use किया जाता है और यह भी एक्जिटिपी रूप में हमें यूज़ कर सकते हैं जैसे excited और इसका भीफोर आइंजीवल exciting होता है लंबी यात्रा से ठके हुए वह थोड़ी दर के लिए आराम करने का फैसला किया तो यहां पे भी participle phrase का यूज किया गया है चलिए इसको हम इंग्लिश में जानते हैं और में बताऊंगा यहां पे participle phrase कांसा वाला है exhausted from the long journey they decided to rest for a while so English का यह translation बनता है और यहां पे जो exhausted from जो है एक participle phrase है और यह past participle phrase है जब ing वाला होते जैसे exhausting from होता तो यह present participle होता है और यह B3 लगा हो है exhausted from यह एक past participle है so next है हमारा infinitive phrase और इसका structure हम देखते चलिया यह पिले इसका Hindi को sentences देखेंगे and then English जानेंगे उसने वादा किया कि वह प्रोजेक्ट में मदद करेगी तो यह infinitive phrase का structure है so इसका English say she promise to help with the project यहां पे out जो है यह एक infinitive phrase है उसे guitar बजाना सिखना है so यहां पर भी infinitive phrase मिलेंगे चलिए इसका English कैसे बनता है she wants to learn how to play guitar ठीक है यह पर to learn और यह पर to play जो है यह दोनों है infinitive phrase है क्योंकि यहां और तू के साथ एक भॉब भी वन यूज किया गया है तो यह एक infinitive phrase बनता है और यह ज्यादा तर English में हम इस structure को हम mostly English में यूज करते हैं next example is वे अपने सपने पूरा करने के लिए बिदेश जाने का फैसला किया यहां पर infinitive का यूज हुआ है चलिए देखते हैं they decided to go abroad to pursue their dreams यहां पर to go to pursue यह दोनों जब एक साथ है एक group में काम कर रहा है तो यह भी एक infinitive phrase है कि सो नेक्स्ट है हमारा compound complex sentence यह मुश्किल होता है यह sentence use करने के लिए advanced level के लोग यूज करते इसे तो चलिए इसका भी कुछ examples दिखते हैं जैसे की शूरत समख रहा था लेकिन हावा ठंडी थी इसलिए वे इदर पिक्निक करने का फैसला किया तो यह एक compound complex sentence का जो है structure है चाड़िए इसका English में कैसे बनता है इसको हम देखेंगे the sun was shining but the wind was cold so they decided to have a picnic outdoors यह एक compound complex sentence sentence का structure है ठीक है इसको आपको रिटेल में जानना है तो आपको वीडियो मिल जाएंगे लाइब में पढ़ाया हूं मैंने लाइब सेक्षिन में जाहिए वहां पर आपको मिलेंगे और आपको और अलग से एक डिटेग्रेट वीडियो चाहिए तो comment कर सकते हैं ठीक है मैं आपको यहाँ पर जो पर structure को जानना चाहते हैं आपको एकदम डिटेल में तो उसके बारे में आपको comment कर सकते हैं उसने परिक्षा के लिए कड़ी मिनत की लेकिन वह फिर भी अच्छा अंक नहीं प्राप्त कर सका क्योंकि वह बीमार थी इंग्लिश में कैसे बनाते हैं दिखते हैं यह बी एक कंपाउंड कंप्लेक्स सेंटेंस का एक स्ट्रक्चर है इसको इंग्लिश में जानते हैं यह एक कंपाउंड कंप्लेक्स का एक स्ट्रक्चर है सो नेक्स्ट है हमारा जेरंट फ्रेज इंफिनिटी फ्रेज की तरह ही काम करता है लेकिन थोड़ा सा डिफ्रेंट होता है जैसे कि संबुंद्र में तेरन उसका पसंदीता सौक है तो इसको हम इंग्लिश में कैसे कहेंगी यहां पर कि यहां पर में तोड़ने से वहां फिट रहता है चलिए इसको इंग्लिश में जानते हैं और में बताऊंगा आपको की जरन्फ्रेज कौनचा वला है singing in the shower makes her feel happy ठीक है तो यहां पर singing in the shower जो है एक जरॉन फ्रेज है so next है हमारा important फ्रेज है absolute फ्रेज जो एक group of word होता है यह group of word पूरे sentence को modify करता है जो चलिए देखते है एक्जामपल खेल खतम होने के बाद हम सभी रात का खाना खाने कल गए यह आपका यह तो हिंदी हो गया आप English में देखते है कि यहां पर absolute phrase कांचा वला है तो गेम ओवर जो है absolute phrase we all went for dinner ठीक है तो गेम ओवर जो है दुसरा वला sentence को पूरा मोडिफाइ कर रहा है बारी शुकने के बाद हम अपनी hiking जारी रखे दरेन हैविंग स्टॉप्ट वी कंटिनुट आवर हाइक तो यहां पर दरेन हैविंग स्टॉप्ट यह एक absolute phrase चुरस तेज चमक रहा था इसलिए हुए बीच पर जाने का फेशला किया तो संसाइनिंग ब्राइटली दे डिसादे टो गो तो यहां पर दसंसाइनिंग ब्राइटली भी एक absolute phrase है जो पूरे पीछे वाले sentence को मोडिफाइ कर रहा है तो नमबर नाइन पर है हमारा इस्ट्रक्चर एक्जिटिव क्लॉस का इस्ट्रक्चर उस किताब जो आपने सुजाई थी बहुत दिल्चस्त थी यहां पर दैट से पीछे जो भी एक clause है यहां पर पूरा sentence है यह पूरा clause दबुक मोडिफाइ कर रहा है तो इसलिए यहां पर यह एक जिटिव क्लॉस है क्लॉस को क्या कर रहे मोडिफाइ कर रहा है उस कार जो उसने पिछले हपते खारी थी उसे अब समस्या दे रही है the car that he brought last week is already giving him trouble so here that he bought last week is already giving him trouble वाला पार्ट जो है ठीक है डाट से जो आगे का पार्ट जो the car को छोड़के बांकी सब जो क्या है एक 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 जो कार को क्या कर रहा है modify कर रहा है the car subject को modify कर रहा है so last structure है हमारा interrogative sentence आप कल रात कहां गये थे where did you go last night क्या आप आज रात party में जाने वाले है are you going to the party tonight आपको अपनी project के लिए कैसे मदद कर सकता हूं इसका answer आप लोग comment में बनाए तो चलिए ये था कुछ most used structure of English I hope आप लोग को समझ में आया होगा so thank you so much for watching